Good morning my dear children. Children कैसे हैं आप सब? ठीक है ना? वेरी गुड, वेरी नाइस। तो चिल्ड्रन इस वीक हम लोग क्या कर रहे हैं सबको पता है ना? जल्दी से बताइए क्या कर रहे हैं हम लोग? Subtraction. Very good, very good. तो कल हमने क्या किया था? 2 डिजिट नंबर का Subtraction किया था। आज हम क्या करेंगे? 3 डिजिट नंबर्स का Subtraction करेंगे। ठीक है, ओपन करिए अपनी बुक को। पेज नंबर 55 है आपकी बुक में, ओपन करिए, मेरे साथ साथ सॉल्व करिए आप भी, ठीक है, ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। ये हम जो सॉल्व करेंगे 3 डिजिट नंबर, इसको विदाउट बारोइंग सॉल्व करेंगे। सिंपल वन है ये, ठीक है। इसमें हमें फर्स्ट वन तो उन्होंने सॉल्व कर रखा है, लेकिन फिर भी then also I want to explain you, फिर भी मैं आपको इसको एक्सप्लेन करना चाहती हूँ। फर्स्ट वन में जो ऊपर का नंबर है वो 638 है और जो नीचे का नंबर है वो 426 है। अभी हम यहाँ क्या करना है, इन डिजिट्स को इनकी प्लेसेस पर लिखना है। अभी वंस प्लेस को वंस प्लेस पे लिखेंगे, टेंस प्लेस को टेंस प्लेस पे लिखेंगे, हंड्रेड प्लेस को हंड्रेड प्लेस पे लिखेंगे। अब 638 में जो हमारा 8 है वो वंस प्लेस पे आ जाएगा, 3 हमारा टेंस प्लेस पे आ जाएगा और 6 हमारा हंड्रेड प्लेस पे आ जाएगा। और नीचे 426 है तो हमारा 6 वंस प्लेस पे आ जाएगा, 2 हमारा टेंस प्लेस पे आ जाएगा, 4 हमारा हंड्रेड प्लेस पे आ जाएगा। ठीक है बच्चों, अभी हमें सॉल्व करना है तो कहाँ से शुरू करेंगे सॉल्व करना? ये तो मैं हमेशा आपको बताती हूँ कहाँ से शुरू करते हैं, वंस प्लेस से। वेरी गुड। तो वंस प्लेस पे ऊपर हमारे पास 8 है और नीचे 6 है। अब जल्दी से 8 फिंगर ले लीजिए, कम ऑन। हाँ गुड। अभी 8 में से 6 फिंगर्स को कट कर दीजिए। वेरी गुड। तो कितनी फिंगर्स बच गए अभी आपके पास? 2 फिंगर। वेरी गुड। तो 2 लिख लीजिए वंस प्लेस पे आंसर। अभी टेंस प्लेस को सॉल्व करेंगे। टेंस प्लेस में ऊपर 3 है और नीचे है 2, तो अभी 3 फिंगर्स ले लीजिए जल्दी से, come on. Very good. 3 में से 2 फिंगर्स को कट करिए। गुड। कितनी बच गई अभी आप बताइए? 1। वेरी गुड। तो टेंस प्लेस पे 1 लिख दीजिए। अभी 100 प्लेस पे ऊपर 6 है और नीचे 4 है, तो क्या करेंगे हम? टेक 6 फिंगर, 6 फिंगर लीजिए जल्दी से। हाँ गुड। उसमें से 4 फिंगर्स को कट कर दीजिए, कट 4 फिंगर्स। अभी कितनी बच गई हमारे पास? 2 फिंगर्स। तो 100 प्लेस पे क्या आ जाएगा? 2 आ जाएगा। ठीक है, तो हमारा आंसर क्या आ गया इसका? 212, 212 is our answer. Very good children. अभी फर्स्ट वन तो उन्होंने सॉल्व किया था, ये तो खाली मैंने आपको एक्सप्लेन किया है। अभी हम सेकंड वन करेंगे, ठीक है। सेकंड वन मैं करवाऊंगी और थर्ड वन आपको खुद से सॉल्व करना है।
सेकेंड वन में फ़र्स्ट नंबर जो है वो 739 है minus two one six two hundred and sixteen है। अभी इनको भी हम डिजिट को इनकी प्लेसेस पे लिखेंगे सबसे पहले, ठीक है? सेवन हंड्रेड थर्टी नाइन में जो नाइन है वो वंस प्लेस पे आ जाएगा, जो थ्री है वो टेंस प्लेस पे आ जाएगा, जो सेवन है वो हंड्रेड प्लेस पे आ जाएगा। टू हंड्रेड सिक्सटीन में से सिक्स हमारा वंस प्लेस पे आ जाएगा, वन हमारा टेन प्लेस पे आ जाएगा और हमारा टू है हंड्रेड प्लेस पे आ जाएगा, ठीक है। तो हम कहाँ से शुरू करेंगे सॉल्व करना? वंस प्लेस से। वंस प्लेस में ऊपर नाइन और नीचे सिक्स दे रखा है। अभी जल्दी से नाइन फिंगर्स लीजिए सब। हाँ वेरी गुड। नाइन फिंगर में से सिक्स फिंगर को कट कर दीजिए। वेरी गुड। अभी कितना बच गया हमारे पास? थ्री फिंगर्स बच गया, ठीक है। तो वंस प्लेस पे थ्री लिखिए। अभी टेंस प्लेस पे ऊपर थ्री है और नीचे वन है। अभी थ्री फिंगर लीजिए सब। हाँ, थ्री में से वन फिंगर को कट कर दीजिए। वेरी गुड। तो कितना फिंगर लेफ्ट रह गया हमारे पास? टू। टेंस प्लेस पे टू आ जाएगा हमारा, ठीक है। अभी हंड्रेड प्लेस पे take seven finger, seven finger लीजिए सब। वेरी गुड। सेवन में से टू फिंगर्स को कट कर दीजिए। कितना फिंगर बचा? फाइव फिंगर्स। तो हमारा आंसर क्या आ गया? Five hundred and twenty three. Okay, this is our answer. तो ये वाला मैंने आपके लिए सॉल्व कर दिया। अभी जो नेक्स्ट है आगे एक क्वेश्चन ही है, खाली ज़्यादा नहीं है, वो आपको खुद से सॉल्व करना है, ठीक है बेटा। Solve this sum. Thank you children, bye, have a nice day.